नमस्कार, db live में छत्तीसगढ़ की तमाम बड़ी खबरों के साथ मैं हूं सिमरन कौर। आइए देखते हैं आज की सुर्खियां। छत्तीसगढ़ विधानसभा में मानसून सत्र हुआ संपन्न, अनेक मुद्दों पर पक्ष विपक्ष के बीच हुई बहस। भाजपा विधायक का शराबबंदी पर सदन में प्रस्ताव, केवल तेरह विधायकों का मिला समर्थन। उत्कृष्ट विधायकों और पत्रकारों का सम्मान, राज्यपाल, मुख्यमंत्री और विधानसभा अध्यक्ष ने दी शुभकामनाएं। रायपुर में भी रोहिंग्या मुसलमानों की बसाहट, विधायक बृजमोहन ने सदन में रखी बात। छत्तीसगढ़ में धर्मांतरण का मुद्दा संसद में उठा, सांसद अरुण साव ने की धर्मांतरण रोकने की मांग। अब खबरें विस्तार से। छत्तीसगढ़ विधानसभा के मानसून सत्र के आखिरी दिन अनेक मुद्दों पर विपक्ष ने सरकार को घेरने का प्रयास किया। इसमें धान संग्रहण केंद्रों में धान के स्टॉक 21 लाख मीट्रिक टन धान के अब तक उठाव न होने पर भी बहस हुई और प्रासंगिक व्यय कम दिए जाने को लेकर विपक्ष ने जमकर हंगामा किया।
विधानसभा में प्रश्नकाल में भाजपा के शिवरतन शर्मा ने संग्रहण केंद्र में शेष धान को और नुकसान को लेकर प्रश्न किया था। इस पर राज्य सरकार के लिखित जवाब में यह उत्तर आया कि 21 लाख मीट्रिक टन धान संग्रहण केंद्रों में है। नियम से बहत्तर घंटे के भीतर उठाव होना चाहिए, जो नहीं हो पाया है। इस पर विपक्ष ने यह सवाल किया कि सात महीने के बावजूद धान का उठाव नहीं हुआ, इसका जिम्मेदार आखिर कौन है। मानसून सत्र के दौरान सदन में फर्नीचर खरीदी में गड़बड़ी का मामला भी गूंजा। कांग्रेसी विधायक आशीष छाबड़ा ने फर्नीचर खरीदी में अनियमितता का मामला उठाया। इस मुद्दे पर बहस के दौरान स्कूल शिक्षा मंत्री ने बताया कि इस मामले में बेमेतरा जिला शिक्षा अधिकारी को हटाकर संयुक्त संचालक दुर्ग में अटैच किया गया। मामले की जांच के बाद आगे कार्रवाई की बात शिक्षा मंत्री ने की। इस दौरान ध्यानाकर्षण के जरिए सदन में बलौदाबाजार के श्री सीमेंट प्लांट में हुए हादसा का मामला उठा। वहीं नेता प्रतिपक्ष धर्मलाल कौशिक ने आरोप लगाया कि पूरे प्रदेश में रेत माफिया सक्रिय हैं। रेत का अवैध खनन चल रहा है, अवैध रेत का भंडारण किया जा रहा है। बारिश में प्रतिबंध के बावजूद अवैध खनन धड़ल्ले से जारी है। इसी तरह विधानसभा में अरपा भैंसा झार प्रोजेक्ट में गड़बड़ी की गूंज उठी। तब राजस्व मंत्री जयसिंह अग्रवाल ने कहा कि जांच कमेटी बनाई गई है।
विधानसभा चुनाव के दौरान कांग्रेस ने पूर्ण शराबबंदी का वादा किया था। सरकार बनाने के ढाई वर्ष बाद शराबबंदी की कोई तारीख तय नहीं हो सकी है। इसी मुद्दे पर भाजपा विधायक शिवरतन शर्मा 1 जनवरी 2022 से राज्य में पूर्ण शराबबंदी का अशासकीय संकल्प लेकर आए, जिसे केवल तेरह विधायकों का समर्थन मिला। ऐसे में संकल्प खारिज हो गया।
विधानसभा चुनाव के दौरान कांग्रेस ने पूर्ण शराबबंदी का वादा किया था। सरकार बनाने के ढाई वर्ष बाद शराबबंदी की कोई तारीख तय नहीं हो सकी है। इसी मुद्दे पर भाजपा विधायक शिवरतन शर्मा 1 जनवरी 2022 से राज्य में पूर्ण शराबबंदी का अशासकीय संकल्प लेकर आए, जिसे केवल तेरह विधायकों का समर्थन मिला। ऐसे में संकल्प खारिज हो गया।
शराबबंदी को लेकर प्रस्तुत अशासकीय संकल्प पर चर्चा की शुरुआत करते हुए शिवरतन शर्मा ने कहा कि 2018 के चुनाव में कांग्रेस ने गंगा जल हाथों में लेकर शपथ लिया था कि राज्य में पूर्ण शराबबंदी लागू होगी। कांग्रेस ने जब घोषणा पत्र में पूर्ण शराबबंदी का वादा किया था, मगर वह वादा पूरा नहीं हुआ और पूरे प्रदेश में सरकारी संरक्षण में अवैध शराब की सप्लाई की जा रही है। भाजपा विधायक शिवरतन शर्मा के गंगा जल की शपथ वाली बात पर मुख्यमंत्री भूपेश बघेल भड़क गए। उन्होंने कहा, शिवरतन शर्मा अपनी बात गलत कथन के साथ रख रहे हैं। इन्हें ट्रेनिंग ही यही मिली है कि किसी झूठ को सौ बार बोला जाए तो वह सच लगे। इन लोगों ने गिरीश देवांगन के लेटर पैड पर फर्जी दस्तखत कर पत्र वायरल कराया था, जिसके चलते हमारे नेताओं ने गंगाजल की कसम खाई थी कि ढाई हजार रुपए धान का समर्थन मूल्य देंगे। शराबबंदी को लेकर भाजपा विधायक द्वारा प्रस्तुत अशासकीय संकल्प पर मत विभाजन हुआ, जिसमें प्रस्ताव को केवल तेरह विधायकों का समर्थन मिला, जिसके बाद यह चर्चा होने लगी कि भाजपा विधायक भी नहीं चाहते कि प्रदेश में पूर्ण शराबबंदी हो, क्योंकि भाजपा के पूर्व विधायकों ने भी इस अशासकीय संकल्प का समर्थन नहीं किया है।
छत्तीसगढ़ विधानसभा के डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी प्रेक्षागृह में उत्कृष्टता अलंकरण समारोह का आयोजन किया गया, जिसमें राज्यपाल अनुसुईया उइके भी शामिल हुई। इस मौके पर पूर्व में घोषित उत्कृष्ट विधायकों और पत्रकारों का सम्मान किया गया।
इस अलंकरण समारोह में वर्ष 2019 के लिए उत्कृष्ट विधायक की श्रेणी में अरुण वोरा व सौरभ सिंह, उत्कृष्ट पत्रकार श्रेणी में सुरेंद्र शुक्ला, मोहन तिवारी, कैमरामैन दीपक साहू, वर्ष 2020 के लिए उत्कृष्ट विधायक श्रेणी में कुलदीप जुनेजा और विधायक नारायण चंदेल, उत्कृष्ट पत्रकार श्रेणी में स्वर्गीय राजा दास, आर के गांधी, कैमरामैन दिलीप कुमार सिन्हा को सम्मानित किया गया। स्वर्गीय राजा दास की पत्नी ने यह सम्मान ग्रहण किया। कार्यक्रम में राज्यपाल, मुख्यमंत्री सहित सभी अतिथियों ने वरिष्ठ पत्रकार स्वर्गीय राजा दास को श्रद्धांजलि अर्पित की और उनके परिवार के प्रति संवेदना व्यक्त की।
क्या छत्तीसगढ़ में भी रोहिंग्या मुसलमानों को बसाया जा रहा है? अगर रायपुर विधायक बृजमोहन अग्रवाल की बातों पर भरोसा करें तो यह काफी गंभीर मसला है। कांग्रेस नेता कन्हैया अग्रवाल ने रोहिंग्या मुसलमानों को रायपुर दक्षिण विधानसभा क्षेत्र में बसाए जाने संबंधी विधायक श्री बृजमोहन अग्रवाल जी के कथन के आधार पर जांच की मांग की है।
वरिष्ठ पुलिस अधीक्षक रायपुर को ज्ञापन देकर इस मामले की जांच की मांग की गई है, जिसके बाद इस संवेदनशील मामले की तत्काल जांच हेतु संबंधित विभाग को आदेशित किया गया है। कन्हैया अग्रवाल ने ज्ञापन में विधायक बृजमोहन अग्रवाल द्वारा विधानसभा में उठाए गए मुद्दे का जिक्र किया है, जिसमें रायपुर शहर में रोहिंग्या और बांग्लादेशी मुसलमानों को बसाने और गलत तरीके से उनके दस्तावेज बनाने जाने की बात कही गई है।
बिलासपुर सांसद अरुण साव ने लोकसभा में छत्तीसगढ़ में योजनाबद्ध तरीके से चल रही मतांतरण और धर्मांतरण की गतिविधियों का मामला उठाया। उन्होंने केंद्र सरकार से इस पर रोक लगाने की मांग भी की।
बिलासपुर के सांसद अरुण साव ने कहा कि छत्तीसगढ़ में योजनाबद्ध तरीके से मतांतरण, धर्मांतरण का खेल चल रहा है। केंद्र सरकार संज्ञान में लेकर इस पर रोक लगाने हेतु आवश्यक कार्रवाई करे।
सांसद अरुण साव ने लोकसभा में नियम 377 के तहत राज्य में हो रहे मतांतरण, धर्मांतरण का मुद्दा उठाया। उन्होंने लोकसभा में कहा कि छत्तीसगढ़ अत्यंत भोले भाले, सहज, सरल लोगों का प्रदेश है, जिसे अलग राज्य का दर्जा प्राप्त हुआ है। इस प्रदेश प्राकृतिक संसाधनों से परिपूर्ण है। राज्य की बस्तर और सरगुजा संभाग में आदिवासी समुदाय के लोग बहुतायात में रहते हैं। छत्तीसगढ़ के भोले भाले, सहज, सरल लोगों को प्रलोभन आदि के माध्यम से धर्मांतरण करने का योजनाबद्ध ढंग से अभियान चलाया जा रहा है। सांसद साव ने केंद्र सरकार से छत्तीसगढ़ राज्य में तेजी से हो रहे मतांतरण, धर्मांतरण की गतिविधियों को संज्ञान में लेकर इस पर रोक लगाने की मांग की है।
प्रदेश में उपजे रासायनिक खाद बीज के प्रायोजित षड्यंत्र की वजह से बनी कमी व उनकी वितरण प्रणाली की अव्यवस्था, अघोषित बिजली कटौती और वर्मी कंपोस्ट खरीदने की बाध्यता से जूझ रहे किसानों की समस्याओं को लेकर भाजपा किसान मोर्चा के तत्वाधान में भाजपा द्वारा जिले के चारों विधानसभा में धरना प्रदर्शन किया गया। धरना उपरांत विशाल रैली की शक्ल में नारेबाजी करते हुए राज्यपाल के नाम से ज्ञापन सौंपा गया।
कोरबा विधानसभा के कोसाबाड़ी धरना स्थल में भाजपा प्रदेश कार्य समिति सदस्य विकास महतो ने कहा कि कांग्रेस की सरकार बनने के बाद किसान अपने आप को ठगा महसूस कर रहे हैं। खेती किसानी के दिनों में जरूरत पड़ने पर किसानों को खाद बीज नहीं मिल रहा है। ग्रामीण क्षेत्रों में बिजली की समस्या है।
एक भी
आज पूरे प्रदेश में भारतीय जनता पार्टी प्रदेश नेतृत्व के आह्वान पर किसानों की समस्या को लेकर जो खाद की व्यवस्था और वितरण की व्यवस्था को भूपेश बघेल जी ने जो गड़बड़ किया है, साथ ही बिजली आपूर्ति की जो समस्या किसानों के साथ चल रही है, ये सब समस्याओं को लेकर और पूर्व में 16 तारीख को हमारे किसान मोर्चा के नेतृत्व में एक धरना प्रदर्शन का कार्यक्रम रखा गया था और हमने जिला प्रशासन से ये मांग की थी कि इसका 48 घंटे में इस समस्या का निदान करें, अगर नहीं करेंगे तो एक बृहद आंदोलन भारतीय जनता पार्टी के द्वारा खड़े किया जाएगा।
कुछ समय के लिए बाइट चल रहा है, उसके बाद में अपना उद्बोधन कंटिन्यू करना।
भाजपा जिलाध्यक्ष डॉक्टर राजीव सिंह ने कहा कि छत्तीसगढ़ में भाजपा की पंद्रह वर्षों तक सरकार रही, पर किसानों को कभी भी खाद यूरिया की कमी नहीं हुई। कांग्रेस सरकार के ढाई साल का कार्यकाल पूर्ण रूप से कुशासन का कार्यकाल रहा है।
कार्यक्रम को आगे बढ़ाते हुए मैं कोरबा के मंडल अध्यक्ष भाई परमेंद्र जी से आग्रह करूंगा कि अपना संक्षिप्त में उद्बोधन प्रस्तुत करेंगे।
भारतीय जनता पार्टी प्रदेश नेतृत्व के आह्वान पे आज पूरे छत्तीसगढ़ में विधानसभा वार किसान धरना कार्यक्रम का आयोजन किया गया है। यह धरना कार्यक्रम हम सभी भारतीय जनता पार्टी के सदस्य पदाधिकारीगण मिलकर के यहाँ पे कोरबा विधानसभा में दे रहे हैं और बाकी चारों तीनों विधानसभा में, रामपुर विधानसभा, कटघोरा विधानसभा एवं मालिक बाराघाट विधानसभा में यह धरना प्रदर्शन इसी समय हो रहा है।
बोलो भारत माता की, भारत माता की, भारतीय जनता पार्टी जिंदाबाद, भारतीय जनता पार्टी जिंदाबाद, भूपेश बघेल मुर्दाबाद।
यह सरकार किसान विरोधी है। बड़े बड़े वादे करके कांग्रेस सत्ता में काबिज हुई है, पर किसानों के हित में किए वादे को यह सरकार भूल चुकी है। जिला अध्यक्ष चुलेश्वर राठौर ने कहा कि जब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नेतृत्व वाली केंद्र सरकार किसानों के हित में क्रांतिकारी निर्णय लेती है, किसानों का शोषण करने वाली कांग्रेस इसका विरोध करती है।
एक ओर केंद्र सरकार किसानों को हर संभव मदद दी जा रही है, वहीं दूसरी ओर बीज और खाद के संकट के फलस्वरूप बुवाई और रोपाई में भी प्रदेश के किसान पिछड़ते जा रहे हैं। प्रदर्शन में मनोज परासर, नेता प्रतिपक्ष हितानंद अग्रवाल, कार्यक्रम प्रभारी डॉक्टर आलोक सिंह, संदीप सहगल, महिला मोर्चा जिला अध्यक्ष वैशाली रत्न पारखी, महामंत्री संजू देवी राजपूत, आईटी विभाग के संयोजक नवदीप नंदा, सोशल मीडिया जिला संयोजक अजय चंद्रा, जिला कार्यालय मंत्री अमीलाल चौहान, दीपक सिंह, पवन सिन्हा, जिला मीडिया प्रभारी मनोज मिश्रा सहित समस्त मंडलों के अध्यक्ष एवं महामंत्री तथा अन्य प्रमुख कार्यकर्ता उपस्थित रहे। कटघोरा विधानसभा में मुख्य रूप से भाजपा प्रदेश उपाध्यक्ष लखनलाल देवांगन, ज्योतिनंद दुबे, मनोज शर्मा, पूर्व जिला अध्यक्ष राजकुमार अग्रवाल एवं पवन गर्ग के साथ ही कार्यक्रम के प्रभारी जिला महामंत्री संतोष देवांगन तथा सह प्रभारी राजेंद्र राजपूत, संजय शर्मा, डाकेश्वर शुक्ला सहित समस्त मंडलों के अध्यक्ष व महामंत्री उपस्थित रहे। रामपुर विधानसभा में श्यामलाल मरावी, पूर्व जिला अध्यक्ष राजेंद्र पांडे, अशोक चावलानी, प्रफुल्ल तिवारी तथा कार्यक्रम के प्रभारी जिला महामंत्री टिकेश्वर राठिया, आकाश सक्सेना, रेणुका राठिया, उमेश्वर सोनी के साथ ही समस्त मंडलों के अध्यक्ष, महामंत्री तथा प्रमुख कार्यकर्तागण उपस्थित रहे। पाली तानाखार विधानसभा में मुख्य रूप से रामदयाल उइके, देवी सिंह टेकाम, अजय जायसवाल, संजय भावनानी, डॉक्टर पवन सिंह के साथ साथ विधानसभा के अंतर्गत आने वाले समस्त मंडलों के अध्यक्ष, महामंत्री व प्रमुख कार्यकर्ता उपस्थित रहे।
इस बुलेटिन में फिलहाल इतना ही। बने रहिए db live छत्तीसगढ़ के साथ। नमस्कार।